Dear students, welcome to the class. तो आज के सेशन में हम लोग Continuity के कुछ और नए एग्जांपल्स के साथ अपने सेशन की शुरुआत करते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो हमारे पास है आज, discuss the continuity of the function of x at the indicated points where function of x is equal to mod x plus modulus of x minus 1 at x equal to 0, 1। तो इस फंक्शन के लिए हमें Continuity चेक करना है किस पॉइंट पे, 0 और 1 पे। जरूरी नहीं है कि आपका ये पॉइंट दिया हुआ रहेगा, इस पॉइंट का डिसीजन जो है हम यहाँ से भी ले सकते हैं। अगर ये मेंशन नहीं भी किया हुआ रहेगा तो इस फंक्शन को जब हम डिफाइन करेंगे तो उससे भी आपको पता चल जाएगा कि हमें इसका Continuity किस किस पॉइंट पर हमें चेक करना है। ओके, तो देखिए सबसे पहले इस फंक्शन को हम लोग डिफाइन करेंगे, ठीक है। तो देखिए सॉल्यूशन, तो यहाँ पे फंक्शन ऑफ एक्स क्या दिया हुआ आपका, f of x is equal to modulus of x plus modulus of x minus 1। देखिए मैं इस टाइप के क्वेश्चंस का आपको एक आसान सा तरीका बताता हूँ कि कैसे हम लोग डिफाइन करेंगे फंक्शन को। सबसे पहले यहाँ पे देखिए इनइक्वलिटी में हम लोगों ने पढ़ा था, ये मॉडुलस ऑफ एक्स है, मतलब ये x यहाँ पे कह सकते हैं कि x minus 0, यानी कि इसका अगर हम क्रिटिकल पॉइंट देखें तो क्या है आपका 0 है, और इसका क्रिटिकल पॉइंट क्या है आपका 1 है, क्योंकि x minus 1 equal to 0 करेंगे तो x का वैल्यू क्या आ जाएगा आपका 1। तो इसका हो गया क्रिटिकल पॉइंट 0, इसका क्या हो गया आपका 1, यानी कि हमारे पास दो दो पॉइंट्स आपको मिल रहे हैं, एक 0 और एक 1। तो वहां से हम लोग इंटरवल को डिसाइड करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, रफ में इसको एक हमने पॉइंट ले लिया 0 और एक हमने पॉइंट ले लिया 1। ठीक है, यहाँ पे अगर x plus 1 होता तो इसका क्रिटिकल पॉइंट क्या होता, माइनस 1 हो जाता, साइन चेंज हो जाता है। अगर माइनस है तो यहाँ प्लस हो जाएगा और अगर प्लस रहेगा तो माइनस हो जाएगा। ओके, तो हमारे पास दो पॉइंट्स थे, दोनों पॉइंट्स को हमने ले लिया। अब हम लोग क्या करेंगे, इसमें हम फंक्शन को डिफाइन करेंगे। तो देखिए जरा सा, एक हमारा 0 से लेस देन, एक हमारा आ रहा इंटरवल 0 और 1, और एक आ रहा आपका greater than or equal to 1। तो तीन इंटरवल है, एक हमारा लेस देन 0, दूसरा क्या हुआ है greater than or equal to 0 and less than 1, और तीसरा हो जाएगा greater than or equal to 1। तो अब जरा देखिए यहाँ से, तो फंक्शन ऑफ एक्स को हम डिफाइन करते हैं। तो function of x is equal to, सबसे पहले लेस देन 0 के लिए, सबसे पहले इंटरवल क्या लेंगे हम लोग, लेस देन 0 के लिए। तो देखिए x less than 0 के लिए अगर आप डिफाइन करते हो तो लेस देन 0 के लिए ये मॉडुलस ऑफ एक्स क्या हो जाएगा आपका नेगेटिव, क्योंकि 0 से पहले x क्या होता है आपका लेस होता है। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा आपका माइनस ऑफ एक्स। एक्स का वैल्यू लेस देन 0 अगर आप लोगे तो क्या आएगा आपका माइनस एक्स, ये माइनस एक्स आ गया। अब रहा सवाल x minus 1, अगर यहाँ पर भी x का वैल्यू लेस देन 0 है, देखिए ये फंक्शन एक्चुअल में x minus 1 यहाँ के बाद आपका पॉजिटिव होगा, उससे पहले क्या होगा आपका नेगेटिव। तो इस लाइन से इधर की तरफ कहीं भी आप आ जाओ क्या रहेगा, ये हमेशा आपका नेगेटिव ही रहेगा। तो वैसे भी हम 0 से लेस आ रहे हैं तो ये वैल्यू भी क्या हो जाएगा आपका नेगेटिव, तो माइनस ऑफ x minus 1।
ये आपका हो गया लेस देन 0 के लिए। अब हम सेकंड इंटरवल क्या आ रहा है, greater than or equal to 0 and less than 1। तो यहाँ पे हम पॉइंट क्या लेंगे, x is greater than or equal to 0 और लेस देन 1, यानी कि इंटरवल कौन सा हुआ, ये वाला इंटरवल। अब देखिए ग्रेटर देन are 0 पे मॉडुलस ऑफ एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा आपका, पॉजिटिव, तो ये रहा आपका x positive हो जाएगा। मैंने क्या बताया था कि ये जो फंक्शन है x minus 1, इस पॉइंट के बाद आपका क्या होगा, पॉजिटिव होगा, इससे पहले क्या होगा आपका, नेगेटिव। तो 0 से ग्रेटर और 1 से लेस क्या हो गया आपका, नेगेटिव। तो ये फिर से आपका क्या रहेगा, minus of x minus 1। अब आते हैं हम लोग तीसरा interval greater than or equal to 1 पे। तो greater than or equal to 1 पे जब हम इसको डिफाइन करेंगे तो देखिए greater than or equal to 1 पे क्या हो जाएगा आपका, मॉडुलस ऑफ एक्स तो आपका क्या है, वो तो ग्रेटर देन 0 पे ही पॉजिटिव हो गया, तो ये तो आपका पॉजिटिव ही रहेगा। और ये वाला फंक्शन जो है x minus 1, 1 से जब आप ग्रेटर देन or equal to रखोगे तो क्या होगा, वो भी आपका पॉजिटिव, तो ये भी क्या आ गया आपका प्लस x minus 1। अब इसको जो है हम लोग ऐसे डिफाइन कर दिए, ठीक है। तो यहाँ पे f of x is equal to आपका ये आ गया आपका फंक्शन। अब जरा देखिए इसको थोड़ा सा और हम सिंप्लीफाई करते हैं। तो f of x is equal to, यहाँ से देखिए माइनस एक्स माइनस एक्स क्या हो जाएगा, minus of 2x, minus minus plus यानी प्लस 1, किसके लिए, x is less than 0 के लिए। यहाँ से देखिए x minus x cancel, minus minus plus 1, ये किसके लिए हो गया आपका, x is greater than or equal to 0 and less than 1। अब आते हैं इसको x plus x क्या हो जाएगा आपका, 2x minus 1, ये किसके लिए हो गया, x is greater than or equal to 1 के लिए। तो ये आपका हो गया फंक्शन का डेफिनेशन। तो सबसे बड़ा चीज़ इसमें क्या है कि आपको पहले ये पता होना चाहिए कैसे इसको हम डिफाइन करें मॉडुलस को। तो सबसे पहला काम आप उसमें क्या करो, क्रिटिकल पॉइंट्स ले लो, इसका क्रिटिकल पॉइंट 0 और इसका क्या हो गया 1, 0 और 1 को हम मेंशन करेंगे। अब हम यहाँ पे तीन इंटरवल आपको दिख रहा है minus infinity to plus infinity के बीच में, तो एक पहला लेंगे लेस देन 0 के लिए। लेस देन 0 पर देखेंगे कि कौन कौन सा फंक्शन निगेटिव हो रहा है, उसका हमने ले लिया। अब उसके बाद लेंगे बीच का, यानी कि greater than equal to 0 and less than 1, उसके लिए हमने ये लिया। तो greater than or equal to 0 पे मॉड एक्स क्या होता है आपका पॉजिटिव, इसलिए प्लस एक्स, लेकिन ये क्या रहेगा आपका नेगेटिव, इसलिए minus of x minus 1। अब आते हैं next greater than equal to 1 पे, तो greater than or equal to 1 पे तो सारा आपका क्या हो जाएगा पॉजिटिव, इसलिए ये भी आपका प्लस एक्स हो गया और ये भी आपका प्लस एक्स माइनस 1, इसको हमने सिंप्लीफाई कर दिया। तो ये तो हो गया आपका फंक्शन का डेफिनेशन। अब हमें Continuity चेक करना है, क्वेश्चन में मेंशन है 0 और 1 पे। अब देखिए अगर ये मेंशन नहीं भी किया हुआ रहता तो हम लोग यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं। मैंने पहले भी वीडियो में बताया था आपको कि जो फंक्शन तीन कंडीशन पर लेस देन 0, ग्रेटर देन और are equal to, तो देखिए x less than 0, greater than equal to 0 दोनों पर डिफाइन है। 1 के लिए देखिए लेस देन 1 और ग्रेटर देन इक्वल टू 1 के लिए भी डिफाइन है, यानी दोनों पॉइंट पर हम लोग Continuity चेक करेंगे। यहाँ तक क्लियर है। अब चलिए अब हम लोग इसका LHL निकालते हैं दोनों पॉइंट्स के लिए। एक बार हम किसके लिए लेंगे, 0 के लिए और एक बार 1 के लिए। तो अब देखिए यहाँ से हम क्या करते हैं, सबसे लेते हैं पहला एट x equal to 0 के लिए। तो पहला रूल क्या कहता है आपका, LHL आपको कैलकुलेट करना है। तो क्या फार्मूला होता है, limit x tends to 0 minus function of x। इसको हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो limit x tends to 0 minus, 0 minus का मतलब क्या, लेस देन 0। तो लेस देन 0 वाला फंक्शन कौन सा है, -2x plus 1। तो यहाँ पे क्या लिखोगे, -2x plus 1। अब इसको तुरंत आप किस में कन्वर्ट करोगे, x tends to 0 में। तो यहाँ पे माइनस ऑफ 2 और ये क्या हो जाएगा आपका 0 माइनस h plus 1, ये आपका फंक्शन हो गया। यहाँ से आप इसको सॉल्व करोगे तो limit h tends to 0 minus 2h हो जाएगा और प्लस क्या हो जाएगा आपका 1, this is equal to 1 आ गया। ये हो गया आपका LHL। अब हम लोग निकालते हैं क्या, RHL, right hand limit. Limit x tends to 0 plus पे function of x, this is equal to limit x tends to 0 plus, 0 plus पे कौन सा फंक्शन आएगा, ग्रेटर देन इक्वल टू 0 के लिए 1 है। तो ये तो ऑलरेडी आपका x independent है, तो इसका वैल्यू क्या आ जाएगा डायरेक्टली आपका 1। अब निकालेंगे क्या हम लोग, now f of 0, तो f of 0 is equal to, check कीजिए x का वैल्यू 0 के लिए भी फंक्शन क्या है, 1 है, ये भी क्या आ गया आपका 1। तो देखिए तो LHL, RHL और f of 0 तीनों क्या आ गया आपका 1 1 1, तो फंक्शन क्या हो गया आपका कंटिन्यूअस। यहाँ पर लिखेंगे क्या कि since f of x is, sorry since of नहीं, since LHL is equal to RHL is equal to f of 0, therefore f of x is continuous at x equal to 0। यानी कि x equal to 0 पर ये जो आपका फंक्शन है वो क्या हो गया आपका, ये कंटिन्यूअस हो गया। अब हम लोग किसके लिए चेक करेंगे, 1 के लिए चेक करेंगे, ठीक है। तो इसका आप आसानी से इसको नोट कर सकते हैं। तो अब हम लोग नेक्स्ट पॉइंट के लिए कैलकुलेट करेंगे, यानी कि x equal to 1 पे चेक करेंगे कि फंक्शन जो हमारा है ये कंटिन्यूअस है या नहीं है। तो फिर से वही चीज़ LHL, तो LHL यानी कि लेफ्ट हैंड लिमिट। तो फॉर्मूला क्या होता है, limit x tends to 1 minus function of x, this is equal to limit x tends to 1 minus. अब 1 माइनस के लिए फंक्शन क्या आ जाएगा आपका, यानी लेस देन 1 के लिए 1 है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे 1। तो इसका तो डायरेक्टली क्या लिखेंगे हम लोग 1, क्योंकि ये तो वेरिएबल पर डिपेंड कर ही नहीं रहा है, कांस्टेंट वैल्यू है। तो ये क्या हो गया आपका 1 आ गया। अब इस पर कैलकुलेट कीजिए आप RHL। अब देखिए limit x tends to 1 plus function of x, this is equal to, यहाँ से देखिए 1 प्लस का मतलब क्या, ग्रेटर देन 1, यानी फंक्शन क्या आएगा 2x minus 1। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग, this is equal to limit x tends to 1 plus 2x minus 1, this is equal to limit h tends to 0 2 into 1 plus h minus 1। इसको यहाँ से अगर हम सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, h का वैल्यू 0 रखोगे तो 2 minus 1 equal to 1। Clear है? H का वैल्यू यहाँ पर 0 रखेंगे तो 1 plus 0 1, 1 into 2 2, 2 minus 1 equal to क्या आ गया आपका 1। RHL आपका 1 आ गया, LHL आपका 1 आ गया। नाउ अब क्या कैलकुलेट करोगे आप, f of 1। तो f of 1 के लिए कौन सा फंक्शन, इक्वल टू 1 के लिए क्या है 2x minus 1, यानी कि 2 into 1 minus 1 this is also equal to 1। तो क्या लिखेंगे फिर से वही चीज़, since LHL is equal to RHL is equal to f of 1, therefore function of x is continuous at x equal to 1। यानी कि इस क्वेश्चन में दो पॉइंट पे आपको चेक करना था, दोनों ही पॉइंट पर ये जो फंक्शन आपका है वो दोनों क्या है आपका कंटिन्यूअस है। ओके, तो इस तरह से जो है हम लोग जब भी हो तो फंक्शन को आप डिफाइन करने की कोशिश कीजिए, जिससे कि आपको पता चल जाए कि फंक्शन हमारा कैसे डिफाइंड होगा। क्रिटिकल वैल्यू से हम लोग इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। आपके सामने मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ। जैसे देखिए, मान लेते हैं कि यहाँ पे आपके पास जो है, यहाँ पे मैं फंक्शन थोड़ा सा चेंज करूँ, इसको तो आप नोट कर ही लिए, फंक्शन मैं थोड़ा सा चेंज करता हूँ। यहाँ पे देखिए फंक्शन कैसे चेंज करता हूँ। यहाँ पे जो आपका दिया हुआ था मॉड x minus 1 है, यहाँ पे आप थोड़ा सा चेंज कर दो बस। यहाँ मान लीजिए कि x plus 1 और plus modulus of x minus 1 है, इसको आप कैसे फंक्शन को डिफाइन करोगे। यहाँ पे मैंने चेंजेस कर दिया, पहले मॉड x था, यहाँ पे x plus 1 कर दिया, यहाँ पे x minus 1 कर दिया। तो जैसा मैंने बताया था आप लोगों को कि सबसे पहले आप क्रिटिकल पॉइंट से आप इंटरवल डिसाइड कर लो, जिससे कि आपको ईजी हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे क्रिटिकल पॉइंट क्या क्या आ रहा है, यहाँ इसके लिए -1 और इसके लिए +1। तो सबसे पहले आप एक लाइन ड्रॉ करो, यहाँ पे ले लो -1 और ये एक पॉइंट ले लो आप +1 के लिए। क्लियर है? इसके लिए देखो यहाँ पे ये जो आपका है, आपका क्या आ रहा है, यहाँ पे एक इंटरवल ये हो गया, एक इंटरवल ये हो गया, एक इंटरवल आपका ये हो गया। तो सबसे पहला मैंने क्या बताया था, लेफ्ट वाला लीजिए, यानी कि लेस देन -1। तो जरा देखिए मैं यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ x is less than -1। अब जरा देखो, अगर x का वैल्यू लेस देन -1 लेते हो तो इधर की तरफ सारे फंक्शन, दोनों ही फंक्शन आपके क्या हो जाएंगे, निगेटिव हो जाएंगे, क्योंकि x plus 1 भी इधर अगर आप x का वैल्यू -1 से पहले लेते हो, लेस लेते हो, तो ये भी क्या हो जाएगा आपका निगेटिव, यानी कि माइनस ऑफ x plus 1। और ये x minus 1 ये तो ऑलरेडी आपका, क्योंकि ये तो पॉजिटिव यहाँ से है ना, आप इधर की तरफ आ रहे हो, तो यहाँ पर अगर x का वैल्यू आप -1 से लेस रखते हैं, -2 रखते हो, तो -2 माइनस 1 क्या हो जाएगा, -3, यानी कि ये भी वैल्यू क्या होगा आपका निगेटिव। तो माइनस ऑफ x minus 1 ये आपका हो गया लेस देन -1 के लिए। अब आप बढ़ोगे इस वाले इंटरवल के लिए, तो नेक्स्ट आप क्या लोगे, x is greater than or equal to -1, यानी कि इसके बराबर और इससे ज़्यादा और इससे कम, यानी कि लेस देन 1।
इस इंटरवल में। अब जरा देखिए, अगर आप x का वैल्यू -1 के बराबर या उससे बड़ा रखते हो तो ये वाला वैल्यू क्या हो जाएगा आपका पॉजिटिव, और ये वाला वैल्यू क्या रहेगा, 1 से पहले है, इससे पहले है ना, 1 से लेस देन, तो ये वैल्यू क्या हो जाएगा निगेटिव, यानी कि ये आपका पॉजिटिव हो जाएगा इस रीजन में, तो x plus 1 और माइनस ये हो जाएगा, तो इसलिए x minus 1। Clear. अब आते हैं 1 के बाद में, यानी कि x is greater than or equal to 1। अब ग्रेटर देन are equal to जब उधर जाओगे तो सारा ही फंक्शन क्या हो जाएगा आपका, दोनों ही फंक्शन आपके पॉजिटिव। ये तो ऑलरेडी इसके बाद पॉजिटिव हो गया, अब ये भी फंक्शन जो था इसके बाद क्या हो जाएगा आपका पॉजिटिव, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका x plus 1 और प्लस x minus 1। ये हो गया आपका डिफिनेशन। अब इसको आप सिंप्लीफाई कर सकते हो, तो this is equal to minus x minus x क्या हो जाएगा आपका minus of 2x minus 1 और ये प्लस 1 0 हो गया। ये किसके लिए हो गया, x is less than -1। Okay, अब देखिए यहाँ से x minus x cancel, 1 plus 1 2, ये किसके लिए आ गया greater than or equal to -1 less than 1, और ये x plus x क्या हो जाएगा आपका 2x, किसके लिए, x is greater than 1 or equal to 1 के लिए। तो इस तरह से बहुत ही आसानी से जो है हम लोग फंक्शन को डिफाइन कर सकते हैं। एक बार फिर से कोशिश करते हैं इसको समझने के लिए। इसके लिए क्रिटिकल पॉइंट -1, इसके लिए +1, तीन इंटरवल आ गया। सबसे पहला हम लेफ्ट सेक्शन लेते हैं, यानी कि लेस देन -1 के लिए। तो लेस देन -1 पे जब जाएंगे तो ये फंक्शन तो आपका नेगेटिव होगा और ये भी फंक्शन क्या हो गया नेगेटिव होगा, क्योंकि इसका पॉजिटिव कहाँ से स्टार्ट होता है, यहाँ से स्टार्ट होता है, इधर की तरफ ये नेगेटिव होता है। तो इससे पहले तो हमेशा ये क्या रहेगा आपका नेगेटिव, ठीक है। तो ये भी नेगेटिव हो गया और ये भी नेगेटिव हो गया पहला। अब हम लेंगे greater than or equal to -1 और लेस देन 1, ठीक है। तो greater than or equal to जब -1 करेंगे तो ये वाला फंक्शन जो है, क्योंकि इसी का वैल्यू है -1, तो ये आपका क्या हो जाएगा पॉजिटिव, और ये तो आपका नेगेटिव ही रहेगा क्योंकि इसका पॉजिटिव कहाँ से स्टार्ट होता है, यहाँ से स्टार्ट होता है। ये आपका हो गया। अब नेक्स्ट वैल्यू क्या लेंगे हम लोग, greater than or equal to 1 के लिए। तो greater than or equal to 1 पे ये भी पॉजिटिव और ये भी पॉजिटिव, तो दोनों फंक्शन आपका क्या हो गया पॉजिटिव। सिंप्लीफाई किया हमने, minus x minus x minus 2x, ये -1 और ये +1 कैंसिल हो गया, तो इसलिए सीधा क्या गया -2x, x minus x cancel, 1 plus 1 2, x plus x 2x और प्लस माइनस 1 0। तो ये आपका फंक्शन। अब इस पे कहाँ कहाँ पे चेक कर सकते हो, तो -1 पे और 1 पे, तो दो पॉइंट्स पे आप इसका Continuity चेक करके देख सकते हो कि ये फंक्शन आपका कंटिन्यूअस है या नहीं है। प्रोसीजर आपका यही रहेगा, इसी प्रोसीजर के थ्रू आप इसको कर सकते हो। तो कुछ और एग्जाम्पल्स के साथ हम मूव करते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, if function of x is equal to tan pi by 4 minus x by cot 2x for x is not equal to pi by 4, find the value for which can be assigned to f of x at x is equal to pi by 4 so that the function f of x becomes continuous everywhere in 0 to pi by 2। यानी ये इंटरवल आपका दिया हुआ है, तो पाई बाई 4 पे हमें चेक करना है, सॉरी पाई बाई 4 पे आपका दिया हुआ है कि फंक्शन आपका कंटिन्यूअस है, ठीक है ना, तो हमें f of pi by 4 का वैल्यू फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो अब जरा देखिए, तो ये फंक्शन आपका कंटिन्यूअस है पाई बाई 4 पे। अब जरा एक चीज़ देखिए, यहाँ पे फंक्शन जो डिफाइन किया हुआ x is not equal to pi 4 के लिए, इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप पाई LHL के लिए भी लेते हो तब भी यही फंक्शन आएगा और RHL के लिए लोगे तब भी आपका यही फंक्शन आएगा, दोनों ही केस में। तो डायरेक्टली हम क्यों ना ऐसा करें कि पाई बाई 4 पे हम डायरेक्टली हम चेक कर लें इसको। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, limit x tends to, या चलिए हम LHL calculate करते हैं। चलिए LHL हम लोग कैलकुलेट करते हैं। तो limit x tends to pi by 4 minus function तो आपका यही रहेगा, तो डायरेक्टली हम यहाँ पे लिखते हैं pi by 4 minus x divided by cot 2x। अब जरा देखिए, तो रूल के अकॉर्डिंग यहाँ पे x tends to 0 करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका tan pi by 4 minus of x की जगह पे क्या लिखेंगे, पाई बाई 4 माइनस h यहाँ पे, ठीक है। अब जरा देखिए डिनोमिनेटर में क्या लिखेंगे, cot 2 pi by 4 minus h, यहाँ पे ये आपका आ जाएगा। This is equal to limit h tends to 0 tan, अब जरा देखिए pi 4 minus pi 4 cancel और माइनस माइनस प्लस h आ गया, और यहाँ पे क्या आ जाएगा cot pi by 2 minus 2h। This is equal to limit h tends to 0 tan h divided by cot pi by 2 minus theta क्या होता है, tan theta, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका tan 2h हो जाएगा। अब जरा देखिए यहाँ पे tan h है h tends to 0, इसको हम सॉल्व करने के लिए यहाँ पे limit h tends to 0 यहाँ पे क्या लिख सकते हैं tan h by h, और यहाँ पे क्या कर सकते हैं हम लोग tan 2h divided by 2h। तो यहाँ पे देखिए ये h और h तो बैलेंस हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे 1/2 है तो यहाँ पर भी आपको क्या लाना होगा, 2 लाना होगा। क्लियर, यहाँ पे बैलेंस करने के लिए आपको क्या लाना होगा, आपको 2 लाना होगा। अब देखिए tan h by h का वैल्यू क्या होता है 1, tan 2h by 2h का वैल्यू क्या आ जाएगा 1, तो क्या बच गया आपके पास, this is equal to limit रखने पे क्या आ गया आपका 1/2। अब अगर हम चाहें तो यहाँ पे RHL भी कैलकुलेट करेंगे तो भी हमारा वैल्यू क्या आएगा 1/2 आएगा, क्योंकि दोनों ही के लिए not equal to के लिए फंक्शन आपका एक ही है। तो इसमें हम लोग RHL calculate करके टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। वैसे भी आपका क्वेश्चन में दिया हुआ है, असाइन किया हुआ है कि फंक्शन आपका कंटिन्यूअस है, it means function आपका कंटिन्यूअस है तो LHL, RHL और f of pi by 2 सारे वैल्यू क्या होंगे आपके, इक्वल होंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे क्या कि since f of x is continuous therefore LHL is equal to RHL is equal to f of pi by 4, क्योंकि पॉइंट हमारा कौन सा है पाई बाई 4 पे है। तो it means therefore हम कह सकते हैं कि f of pi by 4 का वैल्यू किसके बराबर हो जाएगा 1/2 के। हमें यही निकालना था ना। देखिए क्या करा question, find the value for which can be assigned to f of x at x equal to pi by 4 so that the function f x becomes continuous everywhere in 0 to pi by 2। तो पाई बाई 4 तो इस इंटरवल के बीच में आ रहा है, 0 से 90 के बीच में पाई 4 आपका आ रहा है ना, ठीक है, यानी 45 डिग्री। तो LHL का वैल्यू आपका 1/2 आया। आप चाहें तो पाई 4 प्लस के लिए भी कैलकुलेट करोगे तब भी आपका सॉल्व करने पे ही आएगा, लेकिन हमें तो सिर्फ यहाँ पे हमें ये नहीं प्रूफ करना है कंटिन्यूअस है, ये तो दिया हुआ है कि कंटिन्यूअस है तो आपको वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो कंटिन्यूअस क्या होता है, LHL equal to RHL equal to f of c। तो यहाँ पे LHL आपका 1/2 आ गया, it means कि एफ ऑफ सी, सी का वैल्यू क्या पाई 4, यानी कि एफ ऑफ पाई 4 का वैल्यू भी क्या होगा 1/2 होगा। तो ये this is the your answer.
ओके, तो ये बस आपको पता होना चाहिए रूल्स। हमें जब प्रूफ करना होता है Continuity तब हम वहाँ पे LHL equal to RHL और एफ ऑफ सी का वैल्यू निकालना होता है, लेकिन जब दिया हुआ है कि कंटिन्यूअस है तो सिर्फ हमें LHL निकालेंगे तब भी हमारा हो जाएगा। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, discuss the continuity of following functions. ये फंक्शन आपका दिया हुआ है f of x is equal to sine x plus cos x, second है f of x is equal to sine x minus cos x, and third है आपका f of x is equal to sine x into cos x. तो इन तीनों के लिए आपको Continuity टेस्ट करना है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे जब भी इस तरह क्वेश्चन आ जाए, देख लो यहाँ पे दो फंक्शन आपका साइन एक्स कॉस एक्स है, अगर देखोगे तो एक बार एडिशन हो रहा है, सब्ट्रैक्शन हो रहा है और मल्टीप्लिकेशन हो रहा है। तो मैंने पिछले वीडियो में एक प्रॉपर्टी आपको बताया था कि अगर कोई भी दो फंक्शन कंटिन्यूअस होते हैं तो उन दोनों का एडिशन भी क्या होगा आपका कंटिन्यूअस, दोनों का सब्ट्रैक्शन भी क्या होगा आपका कंटिन्यूअस, और दोनों का प्रोडक्ट भी क्या होगा आपका कंटिन्यूअस, दोनों का डिवीजन भी कंटिन्यूअस होता है, but denominator not equal to zero आपका होना चाहिए। ये प्रॉपर्टी था, उसी प्रॉपर्टी को हम लोग यूज करके इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हम लोग एज्यूम क्या करेंगे, सॉल्यूशन। देखिए let g of x is equal to sin x and h of x is equal to cos x, ये आप ले लो। तो अलग अलग फंक्शन हमने ले लिया। अब हम इसको अगर प्रूफ करते थे कि ये भी कंटिन्यूअस और इसको भी प्रूफ करते थे कंटिन्यूअस, तो हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखिए, तो let c be any real number, any real number, let c be any real number. C हमने कोई एक एनी रियल नंबर ले लिया, पता है कि साइन एक्स तो पूरे रियल नंबर के लिए आपका डिफाइंड होता है, ठीक है। तो अब देखिए c be any real number, तो इसके लिए अब हमें इसका Continuity हम लोग चेक करते हैं। तो लिमिट सबसे पहले क्या हम लोग कैलकुलेट करेंगे, LHL। तो limit x tends to c minus क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे f of x, sorry g of x, this is equal to limit x tends to c minus g of x का वैल्यू क्या हो जाएगा आपका sine x, this is equal to limit, यहाँ पे क्या लिखेंगे h tends to 0 और यहाँ पे क्या लिखेंगे साइन सी माइनस एच। इसको अगर हम ब्रेक करते हैं तो h tends to 0, अब इसको साइन ए माइनस बी के फॉर्मूला पर ब्रेक कर दीजिए तो sine A into cos B minus cos A into sine B, ये आपका आ गया। This is equal to, अब लिमिट रखो आप, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा sine c into cos 0 minus cos c into sine 0। तो अब देखिए cos 0 का वैल्यू 1, तो 1 इंटू साइन सी क्या हो जाएगा साइन सी, साइन 0 का वैल्यू 0, 0 इंटू क्या हो जाएगा आपका 0, तो this is equal to क्या आ गया आपका साइन सी आ गया। तो हम कह सकते हैं कि x tends to c minus value क्या आ गया आपका साइन सी आ गया। अब यहाँ पे हम कैलकुलेट करेंगे RHL, देखिए अगर हम सिर्फ लिमिट भी कैलकुलेट करें तो भी हमारा काम हो जाता है, क्योंकि फंक्शन तो आपका एक ही है ना, इसलिए। तो देखिए खैर हम लोग दोनों कैलकुलेट करके चेक कर लेते हैं। तो x tends to c plus पे क्या लिखेंगे यहाँ पे sin x, this is equal to limit h tends to 0 sin c plus h। फिर से इसी तरीके से हम इसको सॉल्व करेंगे, this is equal to limit h tends to 0, तो क्या हो जाएगा sin c into cos h plus cos c into sin h। Value रख के सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर क्या आएगा यहाँ पे sin c, ये भी क्या आएगा आपका sin c ही आएगा। ठीक है, तो अब हम कितना निकालेंगे, now g of c, तो g of c equal to क्या हो जाएगा आपका sin c, g of c equal to क्या आएगा आपका sin c। तो क्या लिखेंगे यहाँ पे कि since LHL is equal to RHL is equal to f of sorry g of c, therefore g of x is continuous. G of x क्या हो गया आपका कंटिन्यूअस हो गया। अब उसी तरीके से हम लोग h of x के लिए भी प्रूफ करेंगे। ठीक है, तो अब देखिए जरा सा इसको भी वही चीज़, तो यहाँ पे आप चेंजेस क्या करो, यहाँ पे क्या करना है आपको, इसको हम क्या लिखेंगे, ये स्टेटमेंट आपका वही रहेगा, यहाँ पे हम ले लेंगे h of x, यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग कॉस, यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग कॉस, यहाँ पे क्या जाएगा आपका कॉस, इसका फॉर्मूला लगाएंगे तो यहाँ पे क्या होता है cos A into cos B, और यहाँ पे क्या जाएगा sine A into sine B, और कंडीशन यहाँ पे प्लस, क्योंकि ए माइनस बी में आपका प्लस होता है। इसको जब रखेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका cos c into cos 0, और यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका sine c into sine 0। तो ये वैल्यू आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे कॉस सी, ये 1 हो गया, ये तो 0, तो सारा का सारा आपका क्या आ जाएगा this is equal to cos c। फिर वही प्रोसेस यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग कॉस एक्स, यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग कॉस, यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका कॉस, यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका माइनस, और ये क्या हो जाएगा आपका साइन। इसमें रखेंगे तो यहाँ पे क्या जाएगा सॉल्व करने पे, ये भी आपका आ जाएगा कॉस, यहाँ पे क्या रखेंगे हम लोग एच, यहाँ पे क्या रखेंगे हम लोग कॉस सी, क्या आ जाएगा आपका एच ऑफ सी, तो ये भी क्या आ जाएगा आपका h of x is continuous. तो जरा देखिए कि जी ऑफ एक्स भी आपका कंटिन्यूअस हो गया और एच ऑफ एक्स भी आपका कंटिन्यूअस हो गया। तो जब ये दोनों कंटिन्यूअस है तो यहाँ पे क्या होगा, उसका एडिशन भी आपका कंटिन्यूअस होगा, सब्ट्रैक्शन भी कंटिन्यूअस होगा और उसका प्रोडक्ट भी कंटिन्यूअस होगा। ओके, तो अब जरा देखिए, तो हम यहाँ पे लिख देंगे, ये तो आपको समझ में आ गया, नोट कर लिया आपने। तो अब यहाँ पे हम क्या लिखेंगे कि देयरफॉर, यहाँ पर हम क्या लिखेंगे कि therefore sine x plus cos x is continuous Sin x minus cos x is continuous and sin x into cos x is continuous। ये आपका हो गया प्रूफ इसका। तो जब भी आपका दो फंक्शंस का एडिशन सब्ट्रैक्शन अगर आपका मल्टीप्लिकेशन अगर हो तो आप उसको इंडिविजुअल प्रूफ कर दीजिए और उसके बाद आसानी से आपका ये जो है कन्वर्ट हो जाएगा। अगर दोनों फंक्शन कंटिन्यूअस है तो दोनों का एडिशन, दोनों का सब्ट्रैक्शन और दोनों का प्रोडक्ट ऑल्सो कंटिन्यूअस। ठीक है, तो कुछ और भी एग्जाम्पल्स हम लोग लेते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, find all point of discontinuity of the function f of t is equal to 1 by t square plus t minus 2 where t is equal to 1 upon x minus 1। यानी कि यहाँ पर अगर आप देखोगे दो दो फंक्शन है, t जो है वो x का फंक्शन है और यहाँ पे f of t equal to आपका ये दिया हुआ t के टर्म में। ठीक है, तो दो दो फंक्शन आपको दिख रहे हैं। तो हमें f of t के लिए पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी वो हमें फाइंड आउट करना है, किस किस पॉइंट पर f of t आपका डिसकंटिन्यूअस होगा वो हमें चेक करना है। तो देखिए सबसे पहले t जो है आपका x का फंक्शन है, तो हमें तो x का ही पॉइंट लेना है ना, x का हमें पॉइंट फाइंड आउट करना है कि x के किस किस वैल्यू के लिए f of t जो है वो आपका डिसकंटिन्यूअस है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे t is equal to क्या है आपका 1 बाई x minus 1। अब आप देखिए ये एक ऐसा फंक्शन है जिसमें आप डायरेक्टली कह सकते हैं कि 1 पे ये डिफाइंड नहीं होगा, इसका मतलब कि 1 पे क्या हो गया, ये डिसकंटिन्यूअस हो गया, क्योंकि अगर यहाँ पे x का वैल्यू 1 रखते हो तो 1 माइनस 1 क्या हो जाएगा 0, 1 बाई 0 क्या हो जाएगा आपका इन्फिनिटी। तो ये एक ऐसा फंक्शन है जो कि आपका 1 पे डिफाइंड नहीं है, इसका मतलब क्या हो गया, ये डिसकंटिन्यूअस हो गया। तो लिखेंगे क्या, here t is equal to 1 upon x minus 1 is discontinuous at x is equal to 1, यानी कि x equal to 1 पे ये क्या हो गया आपका डिसकंटिन्यूअस हो गया t का। तो एक पॉइंट तुम्हारे मिल गया कि x equal to 1 के लिए ये फंक्शन आपका डिसकंटिन्यूअस है। अब आते हैं हम लोग f of t पे। तो अब देखिए for f of t is equal to 1 by t square plus t minus 2, इसको भी आप फैक्टराइज करो, तो इसको फैक्टराइज करोगे तो t square plus 2t minus t minus 2 इसको लिख सकते हो। इसको सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा t plus 2 into t minus 1। अब यहाँ से भी देखोगे अगर ध्यान से तो t equal to अगर आप 1 रखते हो तो ये आपका अनडिफाइंड हो जाएगा, और t equal to minus 2 रखते हो तब भी आपका अनडिफाइंड होगा। इसका मतलब कि ये जो फंक्शन है f of t जो है ये आपका is discontinuous at t is equal to minus 2 and t is equal to 1, क्योंकि जैसे ही आप करोगे तो इन्फिनिटी हो जाएगा, -2 रखोगे तो इन्फिनिटी हो जाएगा और +1 रखोगे तो भी आपका ये इन्फिनिटी हो जाएगा। यानी कि इस पर डिफाइंड नहीं है, जिस पॉइंट पर डिफाइंड है नहीं तो फंक्शन आपका क्या हो गया, डिसकंटिन्यूअस हो गया। अब जरा देखिए तो अब हमारे पास t के दो वैल्यू आ गए -2 और 1। अब इसके कॉरस्पॉन्डिंग हमें x का वैल्यू निकालना है। तो अब जरा देखिए तो यहाँ पे लिखेंगे When t is equal to -2, तो t is equal to -2, तो यहाँ पर रखेंगे t का वैल्यू क्या हमारे पास है, तो therefore -2 is equal to 1 upon x minus 1, यानी कि x minus 1 is equal to -1/2, तो x is equal to 1 minus 1/2, this is equal to 1/2। एक वैल्यू आपका ये आ गया। दूसरा value when t is equal to 1, तो t का वैल्यू क्या है 1 बाई x minus 1, तो 1 अपॉन x minus 1, यहाँ पे क्या लेंगे हम लोग 1 upon x minus 1 equal to 1, यानी कि x minus 1 equal to 1, यानी कि x equal to क्या आ गया 2। तो कितने पॉइंट मिले डिसकंटिन्यूअस के लिए, 3 पॉइंट्स। कौन कौन से पॉइंट मिले, x equal to 1/2 पे, x equal to आपका 1 पे और x equal to 2 पे। तो लिखेंगे क्या कि therefore f of t is discontinuous at x is equal to 1, sorry पहले आप 1/2 लिख दो, ठीक है ना, 1/2, 1 और 2, यानी कि 1/2 पे आपका x equal to 1/2 के लिए फंक्शन ऑफ t जो डिफाइन किया हुआ है वो आपका डिसकंटिन्यूअस होगा, x equal to 1 पे आपका डिसकंटिन्यूअस होगा और x equal to 2 पे। ये 3 पॉइंट्स पे ये फंक्शन जो है आपका इसके लिए क्या होगा, डिसकंटिन्यूअस होगा। तो हमें निकालना था find all point of discontinuity, तो ऑल पॉइंट्स क्या क्या होंगे, 1/2, 1 एंड 2। तो ये थे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। डायरेक्टली जिसमें देखिए न्यूमरेटर में कुछ नहीं ज़्यादा कांस्टेंट रहता है, तो अगर फंक्शन जिस पॉइंट पे डिफाइंड नहीं है तो उस पॉइंट पे आपका क्या हो जाएगा, डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका 1 पे डिसकंटिन्यूअस, ये आपका -2 पे और +1 पे, तीनों के करस्पॉन्डिंग हमने x का वैल्यू निकाल लिया, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग इस क्वेश्चन को हम लोगों ने बड़े आसानी से सॉल्व कर लेते हैं। तो आज का सेशन हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ हम लोग फिर से मिलेंगे। और जो लोग भी इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Good bye.